प्यारे बच्चों, हमारा आज का हिंदी का पाठ है, शायद यही जीवन है, यह आठ्मी की कक्षा का पाच्वा पाठ है, इसमें हमारे पास सबसे पहले हैं शब्दार्थ, असमंजस, उछना, सूझना, समया भाव, समय का भाव या कमी, नीड, घोंसला, निहारना, त्यार से देखना, निश्चिन्त, बिना किसी चिन्ता के बेफिक्र, अचेत, मूर्चित, बेशुध, होश ना होना, अवलंब, सहारा, अशंकित, शंका होना, अंतरंग बाते, अक्षी जगत का अंदरूनी व्यवहार, अब हमारे पास कुछ प्रश्नुतन है, लेखिका ने आंगन में क्या देखा है, लेखिका ने बेंगन के पौधे के बीच में एक घोंसला देखा, और उस घोंसले में लाल रंग के छोटे छोटे चार अंडे थे, चिडिया का रंग रूप कैसा था, चिडिया छोटी सी चं चल जहतूनी हरी, जिसके नीचे के अंग सफेर, जंग जैसे रंग की शिखा, दुम पे दोसुई की तरह नुकीले पर ये तड़कर खड़े रहते थे, चिडिया के कितने बच्चे थे, चिडिया के चार बच्चे थे, बच्चे भोजन की मांग किस परकार करते हैं, खुली चोच बार-बार उपर की और उठा कर भोजन की मांग करते हैं, गोसला नीचे मिटी में कैसे गिर गया, गोसला जिन दो पतियों के बीच बना था, उन में से एक पत्ते के तूट जाने की कारण, गोसला नीचे मिटी में गिर गया, लेखिका ने गोसले को उपर की ट कि वो कहीं बिल्ली हमला ना कर दे इसलिए लेकिका ने गोस्ले को उपर की टहनी पर बांधने का निश्चे किया बच्चे अपनी मां से संपर्क कैसे स्थापित करते थे बच्चे घोसले से मुँ बाहर निकाल कर चींची करके मां से संपर्क स्थापित करते थे इन बच्चे मुक्त हो गए थे प्रंतु चोथा बच्चा क्यों नहीं मुक्त हो पाया चोटा होने के कारण चोथा बच्चा मुक्त नहीं हो पाया लेखिका चोथे बच्चे के भी उड़ जाने पर उदास क्यों नहीं हुई लेखिका को मैसूस हुआ कि उनकी बेटी भी एक चिडिया के बच्चे जैसी है जो एक दिन शादी कर इस घोंसले में से कहीं दूर उड़ जाएगी जीवन परिवर्तन शील है इस तर्थ्यम के बारे में आपको युधारन लिखो जीवन सदाएक जैसा नहीं रहता इसका एक सपष्ट उधारन है मनुश्य की काया को जनम से लेकर विद्धा वस्ता ठक एक जैसी नहीं रहती उम्र के लिहाज से बदलती रहती है इन प्रशनों के अमलग आगे देने उत्तर देने है चिडिया घोसला अंडे बच्चे इनके द्वारा जीवन की परिवर्तन शीलता उदासींता होती है क्या आपको मानब जीवन में भी ऐसी ही परिवर्तन शीलता दिखाई देती है उम्र के साल साथ मानब श्रीर में भी परिवर्तन होता रहता है बच्पन में कोमल युवा वस्था में मजबूत और बृद्धा वस्था में श्रीर कमजोर हो जाता है सफलता और सफलता जीवन का हिस्सा है मेहनत करने से और सफलता को सफलता में बदला जा सकता है उसके बाद क्या है चिडिया के बच्चों की परतेक गतिविधी पक्षी जगत की इस्वाब भावक्त विशेष्टा को प्रकट करती है किसी एक गतिविदी को ध्यान से देख कर लिखें खत्रे का भास होते ही मा जोर जोर से शोर करती है बच्चे घुंसले से मुः बाह निकाल कर चीची करमा से संपर्क स्थापित करते है चीडिया किसी को सामने पाकर सिधा बैठने की बज़ाई अन्य शाखाओं से होते हुए गोसले तक पूंचती है ये गतिविदी पक्षी जगत की स्वाब भावक्त विशेष्टा को प्रकट करती है अब हमारे पास क्या है हम लोगोंने संग्या शब्दों के लिए सही विशेष्टा चुनना है हरे भडे पेड नोकीले पर गोल डिब्बे पतली रसी चंचल चिडिया नूची डाली रंग भी रंगे फूल उसके बाद हमारे पास क्या है विशेषर अनुमान अनुमानित परिचे परिचित स्थापना स्थापित सुरक्षा सुरक्षित अकांक्षा अकांक्षित केंद्र केंद्रिय विप्रीत शब्द लिखेंगे परिचित अपरिचित आगमन निर्गमन दर्शक शुरोता, मुक्त गुलाम, निर्मान नाश, दूप छाया, उपलब्ध अनुपलद, अचेद सुचेद, बंधन, मुक्त इसी के साथ हमारा ये पाठ भी पूरा होता है, आज शागरता हूँ कि आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आया होगा, धन्यवाद